केम छो फ्रेंड्स मजामा तो हाजिर हूँ मैं एक बार फिर से एक नई मूवी की एक्सप्लेनेशन लेके। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही नई नई मूवी की एक्सप्लेनेशन लेके आता रहता हूँ। NAYATTU, जिसका हिंदी में ट्रांसलेट होता है शिकार, ये एक मलयालम पॉलिटिकल थ्रिलर मूवी है, जिसे डायरेक्ट किया था मार्टिन प्राक्कट ने, जो इसी साल 2021 में रिलीज़ हुई थी। तो ज़्यादा वक्त न गंवाते हुए चलिए मूवी को एक्सप्लेन करते हैं। मूवी की शुरुआत होती है प्रवीण के साथ, जो खेल महोत्सव में उनकी टीम रस्सी प्रतियोगिता जीत जाती है। इलेक्शन नज़दीक आ रहे थे तो पार्टी के लोग पार्टी का प्रचार करने और प्रवीण की मां को इलेक्शन कार्ड देने वहां आते हैं। प्रवीण की जॉब पुलिस में लगी है, नौकरी में आज उसका पहला दिन है। उसी स्टेशन में एएसआई मान्यम भी है। उन्हें एक केस के सिलसिले में बाहर जाना था। प्रवीण को गाड़ी चलानी आती थी तो वो प्रवीण को साथ लेके निकलते हैं। एक जगह जाके वो रुक जाते हैं। वहाँ एक बाइक पड़ी थी। मान्यम प्रवीण से कहता है कि कल रात उसने ज़्यादा शराब पी थी तो बाइक यहाँ छोड़ दी थी, तो बाइक लेने के लिए उसने केस का झूठा बहाना बनाया। प्रवीण की मुलाकात वहाँ सुनीता से होती है, जो उसी पुलिस स्टेशन में जॉब करती थी। जब मान्यन वापस पुलिस स्टेशन आता है तो वहाँ एक लड़का और एक लड़की को लाया गया था, जो कॉलेज जाने के बजाय बाहर घूम फिर रहे थे। मान्यन उन्हें डांटता है और उन्हें अपनी बेटी का ख्याल आता है तो वो अपने घर फ़ोन करता है, लेकिन कोई फ़ोन नहीं उठाता। तो मान्यन प्रवीण को लेके अपने घर पहुंचता है, जहां वो देखता है कि उसकी बेटी तो घर पर ही थी और कथक सीख रही थी। प्रवीण बाहर ही खड़ा होता है तो मान्यन उसे घर में बुलाता है। मान्यन की बेटी कथक सीख के अपने समाज का नाम रोशन करना चाहती थी। इलेक्शन नज़दीक था तो मान्यन और प्रवीण सीएम को सुरक्षा दे रहे थे। मान्यन को पुलिस में कुछ ऐसे भी काम करने पड़ते थे जो वो नहीं चाहता था, जैसे कि एक लड़का जो कि मिनिस्टर के रिलेटिव से प्यार करता था और रात को उसे गिफ्ट देने गया था, उसे पकड़कर पुलिस स्टेशन लाया जाता है। उसी के हाथ से पकड़ी हुई बोतल में पेट्रोल भरकर लड़की के घर की खिड़की जलाकर उसका इल्ज़ाम लड़के पे डाला जाता है, जिससे उसे बेल न मिल सके। प्रवीण की मां की हालत बिगड़ रही थी तो डॉक्टर प्रवीण को दूसरे डॉक्टर का नंबर देके उन्हें वहां दिखाने को कहते हैं। दूसरी ओर सुनीता ने एक गुंडे के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाई थी, जिसका नाम बीजू है। बीजू के आदमी उसके घर पर धमकी दे रहे थे कि रिपोर्ट वापस ले ले। दूसरे दिन बीजू पुलिस स्टेशन पहुंचता है, जहां मान्यम की उसके साथ बहस होती है। मान्यन को इतना गुस्सा आता है कि वो बीजू को मारने दौड़ता है, लेकिन बीजू के आदमी मान्यन को रोक लेते हैं। प्रवीण को अपनी मां को अस्पताल लेके जाना था तो वो डीजीपी से छुट्टी की मांग करता है, लेकिन डीजीपी गुस्सा होकर उसे छुट्टी देने से इनकार कर देता है। प्रवीण वहां से गुस्से से बाहर निकलता है तो धक्के से बीजू के हाथ से मोबाइल नीचे गिर जाता है। बीजू प्रवीण को रोककर उसे मोबाइल हाथ में देने को कहता है, जिससे प्रवीण गुस्सा हो जाता है और उन दोनों में हाथापाई होती है। मानियन बीजू को थप्पड़ मारकर उसे गिरा देता है और प्रवीण उसे लॉकअप में बंद कर देता है। बीजू ने शराब पी थी तो वो और गुस्सा होता है। मानियन बीजू के लोगों को बाहर निकालकर पुलिस स्टेशन बाहर से बंद कर देता है। बीजू के आदमी बाहर खड़े खड़े हल्ला मचाने लगते हैं तो मानियन उसे गन दिखाकर भगाने की कोशिश करता है और उसको ऐसा करते हुए बीजू का दोस्त जयन अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लेता है। हालांकि बाद में मिनिस्टर के कहने पर बीजू को छोड़ दिया जाता है। बीजू दलित पार्टी का कार्यकर्ता था और दलित पार्टी के वोट भी ज़्यादा थे, तो जीतने के लिए मिनिस्टर को भी उसकी मदद करनी पड़ती है।
बीजू के पार्टी के लीडर मिनिस्टर से उन दोनों पुलिस वालों को ट्रांसफ़र की बात करता है। बाहर निकलते ही लीडर को मानियन की वो क्लिप दिखाई जाती है, जो लीडर उनसे वो क्लिप ले लेता है और उनसे कहता है कि वीडियो क्लिप बाहर नहीं जानी चाहिए, वक्त आने पर वो इसको इस्तेमाल करेंगे और बीजू को शांत रहने को कहते हैं। शहर में एक बड़े आदमी की बेटे की शादी थी तो उसने सब पुलिस वालों को इन्वाइट किया था। वहाँ मानियन और प्रवीण शराब पीते हैं। उस वक्त मानियन की बहन का बेटा राहुल गाड़ी चला रहा था, सुनीता भी उनके साथ थी। अगले दिन राहुल विदेश जा रहा था तो मानियन उसे एटीएम से बीस हजार रुपया निकालकर अपने पास रखने को कहता है। एटीएम से पैसे निकालकर जब वो जा रहे थे तब उनकी गाड़ी से एक बाइक का एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट होते ही राहुल वहां से भाग जाता है। वो आदमी बीजू का फ्रेंड जयंत था जिसने मानियन की वो वीडियो रिकॉर्ड की थी। पहले तो वो वहां से भाग जाना चाहते थे, लेकिन वहां लोग आ जाने से वो उनको लेके अस्पताल पहुंचते हैं। वहां बीजू पहले से ही खड़ा था। जब वो डॉक्टर को दिखाते हैं तो डॉक्टर उसे मरा घोषित कर देते हैं। अपने दोस्त के मरने से बीजू गुस्सा हो जाता है और उन तीनों को पकड़ने दौड़ता है, लेकिन मानियन, सुनीता और प्रवीण वहां से भाग जाते हैं और सीधा पुलिस स्टेशन पहुंचते हैं। वहां डीजीपी उन्हें कहता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन मानियन का एक दोस्त उसे फ़ोन करके बताता है कि मिनिस्टर इस केस में इन्वॉल्व है, उन्हीं से कहने पे उन पे धारा 302 लगाई जाएगी। टीवी पे उस दलित आदमी के एक्सीडेंट की न्यूज़ आ गई थी तो वो तीनों पुलिस स्टेशन से भाग जाते हैं। वहाँ से भाग जाने के बाद मानियन सीधा अपनी बहन के घर राहुल को ढूंढने पहुंचता है। राहुल तो पहले से ही वहां से अपनी बैग लेके भाग गया था। इतना सब होने के बावजूद सुनीता अपना घर जाना चाहती थी तो वो उनको उसके घर उतार देते हैं, लेकिन वहां पे बीजू के आदमी उसकी राह देख रहे थे तो वो वापस मानियन और प्रवीण के साथ गाड़ी में बैठ जाती है। गाड़ी पुलिस की थी तो वॉकी टॉकी पे ये मैसेज आता है कि तीन आदमियों ने एक आदमी का खून कर दिया है और पुलिस उन्हें ढूंढ रही है और तीनों के नाम भी बताती है। प्रवीण और मानियन वॉकी टॉकी तोड़कर फेंक देते हैं और अपने मोबाइल के सिम कार्ड भी तोड़ के फेंक देते हैं। सीएम इस केस को क्राइम ब्रांच को सौंप देता है और अनुराधा क्राइम ब्रांच से इस केस को हैंडल करने आती है और आते ही वो सीएम को बताती है कि आप ही के पार्टी के आदमी मैथ्यू ने मानियन को फ़ोन करके इसके बारे में बताया था। प्रवीण पुलिस जीप वहीं कहीं छुपा देता है और अपने दोस्त को फ़ोन करके मदद के लिए बुलाता है। जब प्रवीण का दोस्त हकीम वहां गाड़ी लेके आता है तो वो तीनों उसमें छुप जाते हैं, लेकिन तभी वहां सामने से पुलिस की गाड़ी आती है और हकीम से पूछताछ करती है। हकीम की गाड़ी में वो तीनों छुपे हुए थे, लेकिन पुलिस वाला बताता है कि अंदर कोई नहीं है और झूठ बोल के वो गाड़ी को रवाना कर देता है। हर तरफ अनुराधा ने चेकिंग शुरू कर दी थी। रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड सभी जगह उन तीनों को ढूंढा जा रहा था। एक चेक पोस्ट पे आके हकीम रुक जाता है। जब पुलिस गाड़ी को चेक करती है तो अंदर कोई नहीं होता। वो तीनों दूसरे रास्ते से निकल गए थे और आगे जाके वो हकीम की गाड़ी में चढ़ जाते हैं। एसपी अनुराधा उनकी मोबाइल लोकेशन ट्रेस करती है कि आखिर में उनका मोबाइल कहाँ ट्रेस हुआ था और इतने वक्त में वो कितनी दूरी तय कर सकते हैं।
पुलिस को उनकी जीप मिलती है जो उन तीनों ने छोड़ दी थी और एक जगह जाके मान्यन और प्रवीण उस गाड़ी को छोड़ के उतर जाते हैं। वहाँ मान्यन और प्रवीण में झगड़ा होता है तो ये सब देखकर सुनीता अपने आप को मारने की कोशिश करती है, लेकिन प्रवीण उसे बचा लेता है। मान्यन को अपनी गलती का एहसास होता है और दूर खड़ा वो ये सब देखता है। ठंड बहुत थी तो प्रवीण वहाँ एक शॉप में से गर्म कपड़े चुराता है। वहाँ एक जगह वो चाय पीने रुकते हैं और चाय वाले से फ़ोन करने के लिए मोबाइल माँगता है। उससे मोबाइल लेके सुनीता अपने घर के पड़ोस में फ़ोन करके बताती है कि वो ठीक है, उसकी माँ को ये कह देना। और उसकी पड़ोसन उसकी माँ को जाके बताती है, लेकिन वहाँ भी पुलिस मौजूद थी तो वो उसकी पड़ोसन का मोबाइल ट्रेस करती है कि आखिर वो फ़ोन कहाँ से आया था। वो फ़ोन मुनार से ट्रैक हुआ था तो मुनार पुलिस को उन्हें ढूँढने को कहा जाता है और उन तीनों की फ़ोटो भी दी जाती है। हकीम की गाड़ी छोड़ने के बाद प्रवीण मान्यन और सुनीता से अलग अलग गाड़ी बदल के ट्रैवलिंग करते हैं। वहाँ एक जगह वो चाय पीने रुकते हैं। वहाँ प्रवीण टीवी पे देखता है कि उन तीनों की न्यूज़ टीवी पे आ चुकी थी। वहाँ से चलते चलते वो एक गाँव पहुँचते हैं जो गाँव एक बॉर्डर पे था। मान्यन 10-15 साल पहले यहाँ ड्यूटी पे था तो यहाँ उसके कांटेक्ट थे। वहाँ एक आदमी है मूर्ति जो उनकी मदद करता है। मान्यन मूर्ति से कहता है कि सुनीता कमिश्नर की बेटी है और वो प्रवीण के साथ भाग के आई है, तो उन्हें कुछ दिनों के लिए यहाँ रुकने के लिए मदद चाहिए। दूसरी ओर पुलिस हकीम को पकड़ लेती है जिसने उनकी मदद की थी। जयम के मरने के बाद शहर में दंगा हो जाता है। ऑपोजिशन पार्टी के लीडर टीवी पे बताते हैं कि सीएम खुद उनकी मदद कर रहे हैं तो इस साल उनकी ही सरकार बनेगी। सीएम को कमिश्नर बताता है कि अनुराधा ने उनको ट्रेस कर लिया है और वो जल्द ही उन्हें पकड़ लेगी। प्रवीण, सुनीता और मान्यन के परिवार को हिरासत में लिया जाता है। अनुराधा उन तीनों को ट्रेस करते हुए कोटाकंबूर पहुंचती है, जहां वहां की पुलिस उनकी मदद करती है। जयप्रसाद अनुराधा को बताता है कि यहां कोटाकंबूर में उन्हें तीन नए आदमियों को आइडेंटिफाई किया है। पुलिस फोर्स से यहां हमला नहीं किया जा सकता क्योंकि यहां के लोग गांजे की खेती करते हैं। उन्हें लगेगा कि पुलिस ने उन पर हमला करने आई है तो वहां डॉग स्क्वाड की मदद लेते हैं। कोटाकंबूर में उन दिनों त्यौहार चल रहा था तो मूर्ति त्यौहार में जाता है। उसके जाने के बाद प्रवीण वहां की दुकान में से सिगरेट खरीदता है। मान्यन अपने परिवार और खासकर अपनी बेटी से दूर होने से काफ़ी उदास था। अनुराधा कमिश्नर को बताती है कि वो कोटाकंबूर पहुंच गए हैं और जल्द ही वो उन्हें पकड़ लेंगे। रात को कुछ लोगों को टॉर्च के सहारे आता देख प्रवीण और मान्यन डर जाते हैं, लेकिन वो लोग पशुओं से अपनी फसल को बचा रहे थे। कोटाकंबूर में पुलिस उन तीनों को ढूंढने लगती है। मान्यन पी के पड़ा रहता था, वो अपनी बच्ची को लेकर उदास था। कोटाकंबूर में वो दुकानदार उन तीनों में से प्रवीण को पहचान लेता है। अनुराधा ये बात कमिश्नर को बताती है। शहर में दंगा होने से कमिश्नर भी परेशान था तो वो अनुराधा से कहता है कि वो पुलिस फोर्स भेज रहा है, उन तीनों को जल्द से जल्द पकड़ लो। इस बात से अनुराधा गुस्सा होती है। अगले दिन पुलिस मूर्ति को पकड़ लेती है और दूर से उसके घर पे नजर रखती है। मूर्ति का घर ऊंचाई पे था तो वो लोग वहां चोरी छुप के जा नहीं सकते। दूसरी ओर सीएम ने उन तीनों को पकड़ लिया है ऐसा झूठा नाटक करती है क्योंकि इलेक्शन नज़दीक थे और उन्हें वोट की ज़रूरत थी। मान्यन वापस आता है और कपड़े बदल के चला जाता है। अनुराधा उन्हें पकड़ने दौड़ती है तो प्रवीण और सुनीता वहां से भागने लगते हैं। जब वो मान्यन के पास आते हैं तो उसने खुदकुशी कर ली थी। वहां पास में उसका मोबाइल पड़ा था, उसमें मान्यन का डाइंग डिक्लेरेशन था, तो वो प्रवीण उसको अपने जूतों में छुपा देता है। पुलिस वहां पहुंच जाती है। अनुराधा फोन करके कमिश्नर को बताती है कि उसने दो लोगों को पकड़ा है, मान्यन ने खुदकुशी कर ली है। उन्होंने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में तीन लोगों को गिरफ्तार किया है ऐसा बताया था, लेकिन सीएम इससे हाथ धो देते हैं। जयप्रसाद बॉडी को इन्वेस्टिगेट किए बिना ही वहां से उतार देता है और अनुराधा से कहता है कि उसको पुलिस क्लब में ले जाने का ऑर्डर मिला है। मान्यन की बॉडी को लेकर वो लोग नीचे उतरते हैं, लेकिन गाड़ी में चढ़ते वक्त प्रवीण से मान्यन का मोबाइल नीचे गिर जाता है, जिसे लेकर वो भागने लगता है, लेकिन पुलिस उसे वापस पकड़ लेती है। उसमें मान्यन का डाइंग डिक्लेरेशन था कि उस दिन गाड़ी उसकी बहन का बेटा राहुल चला रहा था, उन्होंने ये एक्सीडेंट नहीं किया। वो नहीं चाहता कि उसकी बेटी एक कातिल की बेटी से पहचानी जाए। ये वीडियो वहाँ का आईपीएस ऑफिसर देखता है और वो प्रवीण और सुनीता से मिलता है। प्रवीण उसे बताता है कि उस दिन गाड़ी राहुल चला रहा था, आप चाहे तो वहाँ की एटीएम की सीसीटीवी फुटेज देख सकते हैं। लेकिन वो अफसर बताता है कि गाड़ी पे तुम्हारे हाथों के निशान हैं और कल तो इलेक्शन है तो पुलिस भी कुछ नहीं कर सकती। वो अफसर उन दोनों से एक कागज़ पे साइन करने को कहता है जिसमें लिखा था कि मान्यन की मौत यहाँ आने के बाद हुई है, लेकिन सुनीता साइन करने से इनकार कर देती है। तो वो ऑफिसर मान्यन की मोबाइल में से मेमोरी कार्ड निकालकर उसे तोड़ देता है जिसमें उसका डाइंग डिक्लेरेशन था। आगे वो उनको राहुल का वीडियो दिखाता है जिसमें राहुल ये कहता है कि उस दिन गाड़ी तो वही चला रहा था, लेकिन जैसे प्रवीण ने जयन को सामने आता देखा तो उन्होंने स्टीयरिंग घुमा दिया और एक्सीडेंट देखकर वो डर गया था, इसीलिए वो वहां से भाग गया। वो ऑफिसर उन पे साइन करने पर जोर डालता है। वहां पे एक बार फिर से मान्यन को फांसी दी जाती है और सबूत के तौर पर उसकी फ़ोटो खींची जाती है। मीडिया को भी यही बताया जाता है कि मान्यन ने यहाँ आने के बाद फांसी लगाई थी और उन दोनों को कोर्ट ले जाया जाता है। और उसी दिन इलेक्शन था जहां एक आदमी अपनी बूढ़ी मां को वोट दिलाने लाता है। अब उसको कुछ दिखाई तो देता नहीं, इसलिए जहां उसके बेटे ने उंगली रखी वहीं वोट दे दिया। पुलिस भी मिनिस्टर के लिए औरों को फंसाती थी अपने फायदे के लिए। आज मिनिस्टर ने अपने फायदे के लिए पुलिस को फंसा दिया। उन दोनों को कोर्ट ले जाया जाता है और मूवी खत्म। दोस्तों आपको ये मूवी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं मिलूंगा आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए तबीयत साजो जो आवजो।